Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि जुलाई 2024 के लिए है। आज की रीडिंग कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है। ये रीडिंग कहीं ना कहीं आप सबके साथ रेजोनेट जरूर होगी। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। आइए जानते हैं कैप्रिकॉन पीपल, ये जुलाई का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। इस महीने की जनरल एनर्जीज आपके लिए किस तरह की होंगी, आइए जानते हैं। ये महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए किस तरह का रहने वाला है। सिक्स ऑफ फायर का कार्ड है, क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पर, टू ऑफ कप्स का कार्ड है, the next card is page of fire का कार्ड है, the next is four of swords का कार्ड है, बैलेंस का कार्ड है यहाँ पर, the next card is five of swords का कार्ड है, the next card is ten of fire का कार्ड है and bottom of the deck पर टू ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। सो कैप्रिकॉन पीपल, आप लोग ये बात तो बेहतर जानते होंगे कि आप एक अर्थ साइन पर्सनालिटी हैं, बट इस पूरे महीने में आप एक एयर साइन पर्सनालिटी की तरह बिहेव करने वाले हैं। आप गो विद द फ्लो की एनर्जीज में रहेंगे। जैसा जो चीजें चल रही हैं आप उसी के साथ अपनी लाइफ में काफी सेटिस्फाइड फील करने की खुद से कोशिश करने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि आपको सेटिस्फेक्शन फील होगी, आपको ऐसा लगेगा कि जो हो रहा है बस ठीक हो रहा है, ठीक है। क्रॉस रोड की सिचुएशन में इस मंथ में आप ज्यादा खड़े रहने वाले हैं। बहुत सारी सिचुएशंस ऐसी होंगी लाइफ में जहां पर डिसीजन बनाना आपके लिए उतना आसान नहीं होगा। आपको ऐसा लगेगा कि दूसरों के लिए आपको ज्यादा करने की जरूरत है। मैं यहाँ पर आपको ये चीज कहना चाहूंगी कि खुद को प्राथमिकता दीजिए, खुद को प्रायोरिटाइज करना बहुत जरूरी है। अपने दिल की आवाज सुनिए, रेदर देन आप दूसरों को खुश रखें, पहले खुद को खुश रखिए।
आप दूसरों के सामने ये शो करने वाले हैं कि आपकी लाइफ के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं करना है। उससे क्या होगा, लोगों के अंदर आपको लेकर जेलसी पैदा होगी और लोग आपकी लाइफ के अंदर ब्लॉकेजेस लगाने की पूरी कोशिश कर सकते हैं। किसी भी सिचुएशन को आपको ओवर एनालाइज करने की जरूरत नहीं है। और दूसरी चीज मैं आपको ये भी कह दूं कि इस मंथ में किसी के हाथ का दिया हुआ आपको कुछ भी नहीं खाना है, नहीं तो आपको कई प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। डार्क एनर्जी का इम्पैक्ट आपके ऊपर इस मंथ में हो सकता है। यहाँ पर सिक्स ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में जिस भी फील्ड में आप बहुत ज्यादा मेहनत करेंगे उसमें आप विक्टोरियस होंगे। कुछ अच्छी चॉइसेस अगर बनाना चाहते हैं तो खुद को प्राथमिकता रख देते हुए आपको वो चॉइसेस बनानी है, ठीक है। वो आपकी वाइज चॉइस होगी। आपकी मेहनत की सराहना आपके आसपास वाले लोग करने वाले हैं। आपको आपकी फैमिली का पूरा सपोर्ट मिलेगा, आप सक्सेसफुल होंगे। इस मंथ में प्रमोशन हो सकती है, कोई अवार्ड आपको मिल सकता है। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और स्कॉलरशिप चाहते हैं तो वो स्कॉलरशिप इस महीने में मिल सकती है आपको। यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। इस मंथ में ना आपका जो नेचर है वो काफी गिविंग टाइप का नेचर रहने वाला है। आप दूसरों से बहुत ज्यादा प्यार करेंगे, कंपैशनेट रहेंगे, उनको नर्चर करने की कोशिश करेंगे, खुद को सेक्रीफाइस करने की कोशिश करेंगे। देखिए, अगर आप खुद को इम्पोर्टेंस नहीं देंगे तो कोई और इंसान आपको इम्पोर्टेंस नहीं देने वाला है। पहले अपने आप को प्रायोरिटाइज करना सीखिए, ठीक है। इस मंथ में आप काफी ज्यादा स्पिरिचुअलिटी की ओर भी बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। आप दूसरों की केयर करेंगे लेकिन खुद को भुलाकर, जो आपको नहीं करना चाहिए। अपनी इंट्यूशन को प्लीज ट्रस्ट कीजिएगा। आपकी फैमिली और फ्रेंड्स के लिए प्यार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अगेन अपने दिल की आवाज को जरूर सुनिएगा। यहाँ पर टू ऑफ कप्स का कार्ड है। इस मंथ में आप जहां पर भी अपने इनपुट्स देंगे वहां से आपको आउटपुट भी मिलेगा। चाहे वो आपका रिलेशनशिप हो, चाहे वो आपका करियर हो, आपके इनपुट से सामने से आउटपुट जरूर आपको कोई ना कोई मिलने वाला है। ऐसा हो सकता है कि किसी पर्सन के साथ आपके यहाँ लड़ाई झगड़ा पास्ट में हुआ हो, वो पर्सन आपको सॉरी कहने आ सकता है, उस पर्सन को माफ कर दीजिएगा। उस पर्सन के साथ आपका जो भी चैलेंज भरा वक्त है वो खत्म हो जाएगा। इस मंथ में आपको कोई गिफ्ट दे सकता है या फिर आप किसी को कोई गिफ्ट दे सकते हैं, ऐसी एनर्जी नजर आ रही है। जिन लोगों से आप प्यार करते हैं ना, उनको आपको गिव अप करने की जरूरत नहीं है, चाहे सिचुएशन कुछ भी हो, ठीक है। तो आपको अपनी तरफ से इनपुट्स देने हैं, लेकिन खुद को पहले प्राथमिकता जरूर देनी है। अपने आप को हर एक चीज में झोंकने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर पेज ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में डायरेक्शनल चेंज भी नजर आ रहा है।
आप काफ़ी ज़्यादा एंथुसियास्टिक रहेंगे, अपनी लाइफ को लेकर काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे, आपके आइडियाज़ बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव रहने वाले हैं। इस महीने में आप बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट भी रहेंगे। आपके सामने कई एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, उन अपॉर्चुनिटीज़ को आप ग्रैब कर सकते हैं, अपनी क्रिएटिविटी को बाहर निकलने दीजिएगा। वो चीज़ें आपको इस मंथ में करनी चाहिए जिसके कारण आप बहुत ज़्यादा पैशनेट फील करें, ठीक है, या फिर जो आपके पैशन है उसे फॉलो कीजिए। आप मल्टीपल काम इस मंथ में करने वाले हैं, लेकिन जो भी काम आप पिक करेंगे उसे पहले फिनिश कीजिएगा, फिर अगले काम की ओर बढ़िएगा। यहाँ पर फोर ऑफ स्पोर्ट्स का कार्ड है। इस महीने में अपनी हेल्थ को आप प्रायोरिटाइज जरूर कीजिएगा। आपकी हेल्थ आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, क्योंकि हेल्थ को लेकर कुछ चेंजेस होते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। वो हम हेल्थ की जब एनर्जीज पिक करेंगे उसमें ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। इस मंथ में आपको मेडिटेशन करनी चाहिए। वैसे भी आपका खुद का भी झुकाव होगा मेडिटेशन की ओर, चैंटिंग की ओर, ठीक है, उससे भी आपको बहुत एक अलग सा रिलीफ मिलने वाला है, कुछ इंसाइट्स आएंगे, उससे आप अपनी लाइफ को बहुत सॉर्ट कर सकते हैं। अपने आप को टाइम दीजिए, डिसीजन बनाने से पहले खुद को टाइम दीजिए, मेंटली खुद को एग्जॉस्ट मत कीजिएगा और अपने स्लीपिंग पैटर्न का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर बैलेंस का कार्ड है। इस महीने में अपनी लाइफ में ओवरऑल बैलेंस आप अटेन कर पाएंगे। आपके सामने बहुत अलग-अलग विचार वाले लोग होंगे, आपको सभी के अकॉर्डिंग चलने की जरूरत नहीं है, सबकी बात सुनिए, उसके बाद अपना दिमाग लगाइए, उसके बाद आप कोई भी एक्शन लीजिएगा। इस मंथ में डेफिनेटली आपकी सक्सेस नजर आ रही है। अगर कोई ऐसी सिचुएशन है जहां पर आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है तो कॉम्प्रोमाइज कर लीजिएगा अगर उससे आपको सक्सेस मिल रही हो। ऐसा नहीं कह रही हूँ कि अपने बिलीफ का कॉम्प्रोमाइज कीजिए, अपनी ज़रूरतों का कॉम्प्रोमाइज कीजिए। जहां पर ऐसा लगता है कि कॉम्प्रोमाइज करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, वहां पर कॉम्प्रोमाइज करने में कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। चीजों को अलग-अलग नजरिए से देखने की जरूरत है। खुद पर थोड़ा सा कंट्रोल बनाकर रखिएगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, तभी लाइफ में वो बैलेंस अटेन हो पाएगा। इस महीने में आंख बंद करके किसी पर भी भरोसा करने की आपको जरूरत नहीं है। जिन लोगों पर आपको थोड़ा सा भी शक है उनसे थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन कर लीजिएगा। एक अनवाइज चॉइस की वजह से आप कहीं ना कहीं पीछे अपनी लाइफ में एक झटका महसूस कर सकते हैं। जिन लोगों पर थोड़ा भी शक है उनके मोटिव्स को थोड़ा सा जानने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। आंख बंद करके भरोसा करेंगे, सामने वाला पर्सन आपको बैक स्टेप तो जरूर करेगा, ठीक है। यहाँ पर टेन ऑफ फायर का कार्ड है। इस मंथ में आप मुझे बहुत ज्यादा हार्डवर्क करते हुए नजर आ रहे हैं और बहुत घंटों तक काम करते हुए नजर आ रहे हैं।
उससे क्या होगा, आप बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड महसूस करना शुरू कर देंगे। आपको बैलेंस करके चलना है, अपनी पर्सनल लाइफ अपनी प्रोफेशनल लाइफ के बीच में बैलेंस क्रिएट करना है, अपनी पर्सनल स्पेस और वो स्पेस जो आप दूसरों को दे रहे हैं उसके बीच में एक बैलेंस क्रिएट करना है आपको। दूसरों की मदद करने से आपको कोई नहीं रोक रहा है और अगर आप कहीं पर स्टक फील करें तो वहां पर आप दूसरों से मदद ले सकते हैं। अगर आपको कोई नई हेल्थ प्रॉब्लम होती है तो वो आपके स्ट्रेस की वजह से होगी, उसके अलावा यहाँ पर कोई ऐसी प्रॉब्लम भी नजर नहीं आ रही है। सो आई होप आपको आपकी जनरल एनर्जीज बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी कैप्रिकॉन पीपल। आइए अब हम जानते हैं ये जो मंथ है इसमें आपकी लव लाइफ की एनर्जीज किस तरह की रहेगी। जुलाई के महीने में आपकी लव लाइफ की एनर्जीज किस तरह की होंगी कैप्रिकॉन पीपल। जुलाई का महीना आपकी लव लाइफ के लिए क्या लेकर आ रहा है, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर सेवन ऑफ फायर का कार्ड है। The next card is the empress का कार्ड है। The next card is two of pentacles का कार्ड है। द व्हील का कार्ड है यहाँ पर। The next card is the sun का कार्ड है। The next card over here is seven of pentacles का कार्ड है। Then is king of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर द हर्मिट का कार्ड है। ओके, सो कैप्रिकॉन पीपल, हम सबसे पहले उन लोगों के बारे में बात करते हैं जो अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट जोन में है। देखिए, इस महीने में आपकी सोच में बहुत बड़ा परिवर्तन आता हुआ मुझे नजर आ रहा है। स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा कंफ्यूज रहेंगे अपने रिलेशनशिप को लेकर। आपको ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर आपको प्रायोरिटाइज नहीं कर रहे हैं, आप अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो इतनी सारी चीजों को किस तरह से आप हैंडल करें। ये इंस्टेबिलिटी आपकी बढ़ती चली जाएगी। नो मून के बाद आपको इस बात पर विश्वास होना शुरू हो जाएगा कि आपके जो पार्टनर है ना, वो कभी भी आपके बन ही नहीं सकते हैं। आपको ऐसा लगेगा कि जो आपके पार्टनर हैं उन्होंने इस रिलेशनशिप पर गिव अप कर दिया है और अब आपको इस रिलेशनशिप में कोई भी इनपुट्स लगाने ही नहीं है। आपके ट्रस्ट इश्यूज आपके पार्टनर के साथ बहुत ज्यादा बढ़ते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। ट्रस्ट इश्यूज कुछ इस तरह के बढ़ेंगे कि आपको ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर ने आपका इस्तेमाल किया है। नो मून से लेकर फुल मून का जो आपका फेज है वो कुछ इसी तरह से बीतने वाला है और आप ना अकेले में बैठकर अपने रिश्ते को एनालाइज करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपसे कोई गलती हुई है, तो आप चीजों को डीपली एनालाइज करेंगे तब आपको ये भी फील होगा कि आप ना अपनी इंटेलिजेंस का सही से इस्तेमाल नहीं कर पाए हैं। आपने पहले ही अपने पार्टनर को अच्छे से परखा नहीं। अगर आप पहले ही अपने पार्टनर को परख लेते तो आज ये सिचुएशन क्रिएट ही ना होती। ठीक है, तो आप बहुत प्रैक्टिकली इस रिलेशनशिप से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। आप अपने करियर पर फोकस करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। ठीक है, आपको ऐसा लगेगा कि अब आपको इमोशनल होकर कोई डिसीजन अपनी लाइफ में नहीं बनाना है। अब अगर ये रिश्ता नहीं बच रहा है तो कोई बात नहीं, लेकिन फुल मून के बाद आपकी एनर्जीज चेंज होंगी। फुल मून के बाद ना आपको एक कह सकती हूँ मैं यहाँ पर कि एक झटका सा महसूस होगा कि आपने जो इतना टाइम अपने रिलेशनशिप पर दिया, अपने इमोशंस इस रिलेशनशिप में लगाए, क्या वो सब वेस्ट थे? आप खुद से ही सवाल करने वाले। फिर आपको लगेगा नहीं, इस रिलेशनशिप पर आपको एक्शन लेना चाहिए। जब आपके अंदर इतनी ज्यादा विजडम है तो क्यों ना एक चांस इस रिलेशनशिप में लिया जाए। तो आप चांस वो लेंगे। अपने रिलेशनशिप में आप एनर्जी की टर्म्स में कुछ ऐसे चेंजेस क्रिएट करेंगे जिससे कि आपके रिलेशनशिप में अबंडेंस और प्रॉस्पेरिटी आपको मिलने वाली है। ठीक है, आपके जो रिलेशनशिप में आप जो चीज़ें डिले होती देख रहे थे, पोस्टपोन होती देख रहे थे, वहां पर चीज़ें बहुत परफेक्टली आगे की ओर बढ़ेंगी। आपके पार्टनर आपके एफर्ट की वजह से आपके कॉन्टैक्ट जोन में आएंगे। तो इस मंथ का ग्राफ कुछ इस तरह का है, पहले रिलेशनशिप को लेकर कहीं पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, इस तरह की सिचुएशन को चलती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। ठीक है, सो आई होप आपको ये एनर्जी क्लियर हो गई होगी। पॉजिटिविटी अगर रिलेशनशिप में देखना चाहते हैं तो खुद के अंदर उस तरह की पॉजिटिविटी भरना बहुत जरूरी है, नहीं तो वो पॉजिटिविटी सिर्फ इमेजिनेशन में रह जाएगी। ओके, सो अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में है। देखिए, आपको ना अपने पार्टनर के साथ बहुत ज्यादा ट्रस्ट इश्यूज रहने वाले हैं। आपको ऐसा फील होगा कि आपके पार्टनर ना आपको प्राथमिकता नहीं देते, आपके बिलीफ सिस्टम को आपके पार्टनर कुछ समझते ही नहीं है, इसलिए आप अपने लिए स्टैंड लेने वाले हैं। छोटी-छोटी बातों पर अपने पार्टनर से बहस करने वाले हैं, अपने आप को सामने से अपने पार्टनर के सामने रखने वाले हैं। ठीक है, आपको ऐसा लगेगा कि आज तक आप अपने पार्टनर के लिए बहुत कुछ करते आए हैं, लेकिन आपके पार्टनर ने कभी आपके लिए कुछ किया ही नहीं। इस रिलेशनशिप के लिए आपके पार्टनर ने कुछ किया ही नहीं, आपको उनके कोई भी एफर्ट्स नजर नहीं आएंगे। और आप ना थोड़ा सा अपने माइंड में भी एक क्वेश्चन ले आएंगे कि आपने सही इंसान को चूज किया भी है अपने लिए कि नहीं। ठीक है, ये एनर्जीज नो मून तक चलेंगी, लेकिन नो मून के बाद आप अपने पार्टनर को एक अलग ही नजरिए से देखने वाले हैं, क्योंकि उस टाइम पर आप एक्चुअली थोड़ा मेडिटेशन जोन में चले जाएंगे, आप अकेले में कुछ टाइम स्पेंड करेंगे। फिर आपको ऐसा लगेगा कि आप अपने पार्टनर से ना ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें एक्सपेक्ट कर रहे हैं और आपको अपने एक्सपेक्टेशन का बैरियर डाउन करना चाहिए। आप अपने पार्टनर से क्लियर कम्युनिकेशन करने वाले हैं। उसके बाद आपका जो रिलेशनशिप है उसमें आपके पार्टनर आपकी सभी गलतफहमियों को दूर करते हुए आपकी जगलिंग एनर्जी से आपको बाहर निकाल लेंगे और आप दोनों का रिलेशनशिप अबंडेंस प्रॉस्पेरिटी की तरफ को बढ़ता हुआ मुझे नजर आ रहा है। अगर आप मैरिड हैं और कैप्रिकॉन फीमेल हैं और चाहती हैं कि आप कंसीव कर लें, तो इस मंथ में कंसीविंग के चांसेस यहाँ पर बहुत ज़्यादा हाई नज़र आ रहे हैं और आपके पार्टनर भी आपको उस चीज़ के लिए सपोर्ट करेंगे, वो भी बिल्कुल मेंटली इस चीज़ के लिए प्रिपेयर्ड होंगे। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करते हैं उनकी जो लोग सिंगल हैं।
इस मंथ में आपका कोई लव अफेयर स्टार्ट होता हुआ मुझे नजर नहीं आ रहा है, बट अरेंज मैरिज के फॉर्म में आपके लिए कोई रिश्ता आने वाला है। ये रिश्ता आपके घर में या तो आपकी मदर के नोन में कोई पर्सन होगा, उनके थ्रू ये रिश्ता आएगा, या फिर कोई लेडी ऐसी है जो आपके रिलेटिव है, उनकी साइड से ये कोई रिश्ता आता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है। इस महीने में आपका रिश्ता फिक्स हो सकता है। आप उस चीज के लिए उतना ज्यादा मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं होंगे, लेकिन आपकी फैमिली को तैयार देखकर आप उनकी हाँ में हाँ जरूर मिलाएंगे। ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको इस पर्सन के साथ एडजस्ट होने में। इस पर्सन के जो ज़ोडिएक साइंस मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं वो एरीज, लियो, सैजिटेरियस हैं। ठीक है, अकेले में थोड़ा सा टाइम ले सकते हैं आप, लेकिन अचानक मना मत कीजिएगा क्योंकि इस पर्सन के साथ आपका फ्यूचर काफी ब्राइट हो सकता है। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी कैप्रिकॉर्न पीपल। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। कैप्रिकॉर्न पीपल, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का होगा, इस महीने में आपके करियर की एनर्जीज किस तरह की रहने वाली हैं, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। यहाँ पर पेज ऑफ कप्स का कार्ड है, टेन ऑफ फायर का कार्ड है, सॉरी टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, then is knight of swords का कार्ड है, the next card is four of cups का कार्ड है, the next card is the dreamer का कार्ड है, the next card over here is three of fire का कार्ड है, the next card is ace of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर फोर ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। देखिए, अपने करियर को लेकर कोई भी हेस्टी डिसीजन मत बनाइएगा, थोड़ा सा वक्त लीजिएगा, मेडिटेट कीजिएगा, अकेले में टाइम स्पेंड कीजिएगा, उसके बाद अपने करियर के रिगार्ड में कोई भी डिसीजन आपको बनाने की जरूरत है। इस महीने में अपने करियर में ना आप इमोशनल सेटिस्फेक्शन ढूंढने की कोशिश करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। वो इमोशनल सेटिस्फेक्शन महीने के एंड तक आपको मिलेगी भी। आप में से बहुत सारे लोग हैं जो अपने करियर के पाथ को चेंज कर सकते हैं क्योंकि एक नई ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है जिस अपॉर्चुनिटी के बारे में आपको नॉलेज तो नहीं है, लेकिन उसको करना आपके लिए काफी एक्साइटिंग होगा। इस मंथ में करियर के रिगार्ड में जो भी आप फैसले लेंगे, प्रेजेंट को देखते हुए फैसले मत लीजिएगा, फ्यूचर को देखते हुए फैसले लीजिएगा। लॉन्ग टर्म आपको प्लानिंग करनी है। पास्ट में करियर के रिगार्ड में आपने कुछ चॉइसेस बनाई थी, उसका अच्छा फल आपको इस महीने में मिलता हुआ नजर आ रहा है। इस महीने में आप अपने करियर का चार्ज अपने हाथ में लेने वाले हैं। थोड़ी सी एप्रीहेंशन की एनर्जीज आपको परेशान करेंगी, आपको ऐसा लगेगा कहीं आपके डिसीजंस गलत ना हो, लेकिन आप हर ऑब्स्टिकल को इस मंथ में अपने करियर में ओवरकम कर सकते हैं। अपने आप को ज़्यादा इमोशनली डिप्रेशन वाली एनर्जीज में लेकर जाने की कोशिश मत कीजिएगा। देखिए, आपको ऐसा लगेगा कि लोगों के साथ तो करियर में बहुत अच्छा हो रहा है, आपके साथ करियर में उतना अच्छा नहीं हो रहा है, लेकिन इस महीने के लास्ट तक आप फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग पोजीशन में होंगे। फाइनेंशियली आप चीज़ों को बहुत अच्छे से टैकल भी कर पाएंगे, पैसा खुद के लिए सेव कर पाएंगे, अपनी फैमिली के लिए कुछ अच्छी चीज़ें कर पाएंगे। आप अपने करियर को लेकर बहुत ही ज़्यादा डिफेंसिव होते हुए भी मुझे नज़र आ रहे हैं। अगर आपको कोई आपके करियर के बारे में समझाने की कोशिश करेगा तो आप उस पर्सन को ये साबित कर देंगे कि वो पर्सन गलत है और आप बिल्कुल सही हैं। अपने करियर के फैसले आप खुद बनाने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड आप मुझे नज़र आ रहे हैं। अपने करियर के प्रति पैशनेट भी नज़र आ रहे हैं। आपकी लाइफ के अंदर चीज़ें बहुत स्पीड से आगे बढ़ेंगी, आपके करियर में चीज़ें बहुत स्पीड से आगे बढ़ेंगी। वहां पर आपको अपने इंटेलेक्ट का इस्तेमाल करना है। कुछ इंटेलेक्चुअल चैलेंजेस भी हो सकते हैं जो आपको फेस करने पड़े अपने करियर में, उनका सामना आप अच्छे से कर सकते हैं, इतनी समझ है आप में। तो अपनी इंट्यूशन की आवाज़ सुनते हुए अपने इंटेलेक्ट से रिस्पॉन्ड करना है आपको चीज़ों में, ठीक है। अगर कोई पर्सन आप क्रिटिसाइज करता है या भला बुरा कहता है आपके करियर के रिगार्ड में, आपको फर्क पड़ना ही नहीं चाहिए। ये करियर आपका है, चॉइस आपकी है, लाइफ आपकी है। ओके, सो आई होप आपको आपके करियर की एनर्जीज भी बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी कैप्रिकॉन पीपल। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी हेल्थ किस तरह की होगी, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है सेवन ऑफ फायर का कार्ड है। The next card is three of cups का कार्ड है। The next card is queen of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर एस ऑफ फायर का कार्ड है। इस मंथ में तो हेल्थ में इंप्रूवमेंट ही नजर आ रही है, बस स्ट्रेस आपको नहीं लेना है, अपने लिए स्टैंड लेना जरूरी है, क्योंकि अगर आप अपने लिए स्टैंड नहीं लेंगे तो हेल्थ इश्यूज आपके डेवलप हो सकते हैं, क्योंकि दूसरों का इम्पैक्ट आपके ऊपर बहुत गहरा पड़ेगा। अपने बारे में सोचकर अपनी हेल्थ को प्रायोरिटाइज कीजिएगा। अपने हेल्थ के रिगार्ड में अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत लंबे टाइम से कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो वो प्रॉब्लम रिजॉल्व होती हुई नजर आ रही है। कोई गुड न्यूज़ आपके करियर के रिगार्ड में या जो आपको आपकी लव लाइफ के रिगार्ड में मिलने वाली है, उसका बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट आपकी हेल्थ पर भी पड़ने वाला है। आपकी हेल्थ के रिगार्ड में भी आपको कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। अगर आप किसी पर्टिकुलर चीज़ पर काम कर रहे हैं अपनी हेल्थ के रिगार्ड में, वहां पर बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। अगर आप एक वेट लॉस जर्नी पर हैं, बहुत अच्छा वेट लॉस आपका इस मंथ में हो सकता है। अगर आप वेट गेन करना चाहते हैं, अपनी बॉडी को किसी तरीके से शेप करना चाहते हैं, उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे इस मंथ में मिल सकते हैं। ठीक है, अपने करियर के रिगार्ड में ना आप अपनी डायरेक्शन चेंज करते हुए भी मुझे नजर आ रहे हैं। कुछ अलग ही डायरेक्शन में आप मूव करेंगे जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होगा। ओके, सो आई होप आपको हेल्थ की एनर्जीज भी बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी।
आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है। क्या इस महीने में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर पाएंगे? क्या आपको इन्वेस्ट करना चाहिए इस मंथ में? क्या आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? कैप्रिकॉन पीपल, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, यहाँ पर रिन्यूअल का कार्ड है। The next card is the emperor का कार्ड है। The next card is king of fire का कार्ड है। The next card is six of pentacles का कार्ड है। देन स्ट्रेंथ का कार्ड है। The next card over here is page of swords का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर अवेकनिंग का कार्ड है। देखिए, अगर बात करें इन्वेस्टमेंट की तो डेफिनेटली इस महीने में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। पास्ट में अगर किसी इन्वेस्टमेंट से आप घबरा रहे थे तो इस मंथ में इन्वेस्ट करना आपके लिए सही होगा। लॉजिक्स आपके अपने होने चाहिए, किसी से कोई राय लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर किसी की सोच से, किसी की समझ से आप चलने वाले हैं तो वहां पर आप अटक जाएंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। इस महीने में सामने से आपको कोई ऑप्शन मिल सकता है कि आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर दीजिए, तो वहां पर इन्वेस्ट कर दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप कोई बहुत बड़ा लोन लेना चाहते हैं या अपना लोन रीपे करना चाहते हैं, उसकी एनर्जी भी यहाँ पर नजर आ रही है। इस मंथ में आप, अगर मैं आपके घर बनाने की एनर्जी की बात करूं तो डेफिनेटली आप अपना घर भी बना सकते हैं। और पास से कोई प्रोजेक्ट आपने मन में सोचा हुआ था कि यहाँ पर घर बनाना है या यहाँ पर दुकान लेनी है या यहाँ पर कोई कॉमर्शियल लैंड लेना, वहां पर आप ले पाएंगे। सिचुएशन वैसी क्रिएट होगी, आप पूरी स्ट्रेंथ के साथ इस मंथ में इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार होंगे, ठीक है। इस मंथ में अगर फाइनेंसेस की बात करूं तो आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, या फिर किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये जो सामने से कोई प्रपोजल आने वाला है इन्वेस्टमेंट का, यहाँ पर आप इन्वेस्ट कर लीजिएगा। मोटिवेटेड आप रहेंगे, आप थोड़ी सी प्लानिंग करके चलने वाले हैं इन्वेस्टमेंट की टर्म्स में, अच्छी बात है। लॉजिकली आप आगे की ओर मूव करेंगे। इस मंथ में डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एक बार जो फैसले ले लेने हैं आपने, उसको रिवर्स करने की कोशिश मत कीजिएगा, उससे काफ़ी कंफ्यूजन आपकी लाइफ के अंदर क्रिएट हो सकती है, ठीक है। और ड्रीम हाउस बनाइए, कॉमर्शियल लैंड लीजिए, जो आपको करना आप कर सकते हैं, बस काम करते करते बीच में रुकना नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जी बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। आइए अब हम जानते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का रहने वाला है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का होगा। तो पहला कार्ड है फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, then is knight of cups का कार्ड है, थ्री ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, the next card is eight of cups का कार्ड है यहाँ पर, the next is nine of pentacles का कार्ड है, सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, then is your the emperor का कार्ड है and bottom of the deck पर बैलेंस का कार्ड है। इस महीने में जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, सबसे पहले तो बैलेंस अटेन करना सीखिए। अपने मन को इतना ज़्यादा भ्रमित मत होने दीजिए, इधर उधर की चीज़ें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। आपका कोई लक्ष्य है जिसको आप पाने की कोशिश बहुत लंबे टाइम से कर रहे हैं। इस महीने में पास्ट में जो कुछ भी आपकी पढ़ाई के रिगार्ड में आपने फेलियर एक्सपीरियंस किया, उन्हें ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से कुछ लोग तो ऐसे हैं जो इस मंथ में गिव अप करने वाले हैं कि हमें ये एग्ज़ाम देना ही नहीं है। देखिए, वो आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है, लेकिन इस महीने में अगर मेहनत करके लॉजिक के साथ आप पढ़ाई करते हैं, बिल्कुल डिसिप्लिन के साथ आप पढ़ाई करते हैं, तो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स क्रैक हो सकते हैं। स्पेशली वो एग्जाम्स जो आपको डायरेक्टली जॉब दिला सकते हैं या फिर कोई गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम है वो आपका क्लियर हो सकता है। अगर आप कोई प्रमोशनल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वो एग्जाम आपका इस मंथ में क्लियर हो सकता है। पास्ट में जो कुछ हुआ वो आपके एक्सपीरियंस को बढ़ाने के लिए हुआ, उसे अगर आप अपने ऊपर ज़्यादा हावी करके चलेंगे तो आप पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। जिन लोगों को इमोशनली अंदर से ये फील नहीं होगा कि ये एग्ज़ाम देना चाहिए और अगर आपका ये लास्ट चांस है तो वो एग्ज़ाम बिल्कुल मत दीजिएगा, क्योंकि जब तक आप अंदर से इमोशनली स्ट्रांग नहीं होंगे ना तो यूनिवर्सल एनर्जीज जितना मर्जी आपको सपोर्ट कर लें, आप एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाएंगे। पास्ट का जो दर्द है, मैं आज समझती हूँ आपने बहुत ज़्यादा मेहनत की है, तो इस मंथ भी मेहनत कीजिए, ये एग्ज़ाम आपका क्रैक हो सकता है। यूनिवर्सल एनर्जीज आपको सपोर्ट कर रही हैं। सो आई होप आपको ये एनर्जी बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। कोई मेल फिगर आपके घर की ऐसी है जो आपको आपकी पढ़ाई में सपोर्ट करने वाले हैं, ठीक है, तो उनकी बात को ज़रूर सुनिएगा। सो, आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए। What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए। तो पहला कार्ड है मास्टर बुद्धा का कार्ड है। The next card over here is white eagle ancestor spirit का कार्ड है। The next card is focused intention का कार्ड है। The next card is divine order का कार्ड है। The next card over here is divine healing का कार्ड है। And bottom of the deck पर होप का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में आपको मेडिटेशन जरूर करनी है, अपने इनर और आउटर बैलेंस को आपको अटेन करना है, अपनी इंट्यूशन के साथ आपको डीप कनेक्ट करना है और अपनी सोल के साथ एक गहरा कनेक्शन बनाइए। अपनी इंट्यूशन की आवाज़ पर आपको ट्रस्ट करना और थर्सडे के दिन पर आपको पीले रंग की चीज़ों का दान करना है। आप चने की दाल का दान कर सकते हैं, आप गांठ वाली हल्दी का दान कर सकते हैं, आप बादाम की गिरी का दान कर सकते हैं। एक गिरी, तीन गिरी, पांच गिरी, सात गिरी, नौ गिरी, ग्यारह गिरी, अपनी क्षमता के अकॉर्डिंग आप दान कर सकते हैं। थर्सडे के दिन पर आपको केला या बनाने का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप बनाना खाएंगे उससे आपका जो जुपिटर है वो लो हो जाएगा, बिकॉज केले की पूजा की जाती है थर्सडे के दिन पर, ठीक है। और किसी इंपॉर्टेंट काम के लिए जा रहे हैं थर्सडे के दिन पर आपको पीले रंग के कपड़े डालकर जाने चाहिए। वैसे भी अगर कोई इंपॉर्टेंट काम है तो येलो कलर के कपड़े डालकर जाइए, जुपिटर आपको सपोर्ट करेगा और उससे आपके काम जरूर बनेंगे। हल्दी का टीका रोज लगाना चाहें तो रोज लगा सकते हैं, नहीं तो थर्सडे को तो आपको जरूर लगाना है। अपने लिए लविंग थॉट्स का चुनाव कीजिए। अपने आप को हर एक चीज के लिए आपको क्रिटिसाइज करने की जरूरत नहीं है। ईश्वर ने आपको बहुत अच्छी ब्लेसिंग्स दी हैं, आपको बहुत सारे गिफ्ट्स दिए हैं, उन चीजों को पहचानिए, ठीक है। हर बार अगर अपने आप को ही क्रिटिसाइज करते जाएंगे, खुद से ही प्यार नहीं करेंगे, तो कोई दूसरा ना तो आपकी रिस्पेक्ट करेगा ना आपसे प्यार करेगा। यहाँ पर एंसेस्टर स्पिरिट का कार्ड है। इस मंथ में जो भी नो मून आएगा, यानी कि अमावस आएगी, उस दिन आपको अपने पितरों के नाम का दान करना है। आप कपड़ा दान कर सकते हैं, आप अनाज दान कर सकते हैं। अनाज में जो होता है वो आप उड़द की दाल जो होती है साबुत वाली, आप उसका दान कर सकते हैं, चावल का दान कर सकते हैं, आटे का दान कर सकते हैं, घी का दान कर सकते हैं। कपड़ों में आप एक जेंट्स का सूट या फिर आप कुर्ता पजामा या फिर लेडीज का सूट आप रखिए या टॉवल रखिए, ठीक है। और उसके ऊपर दक्षिणा जरूर रखिएगा। दक्षिणा में एक रुपए का सिक्का नहीं लगाना। अगर आप हंड्रेड रुपीज दान करना चाहते हैं तो हंड्रेड ही करेंगे, वन हंड्रेड वन का दान नहीं करेंगे। उससे जो भी आपका पितृदोष है ना वो ठीक हो जाएगा, क्योंकि इस बार एंसेस्टर्स की ब्लेसिंग इस मंथ में आपको मिल सकती है, तो उनके नाम का दान जरूर कीजिए। इस मंथ में आपकी जो इंटेंशन है वो बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। आपको किसी भी चीज़ को लेकर कंफ्यूजन या इल्यूजन की एनर्जीज में नहीं रहना है। आपको अपनी डिजायर्स को बहुत क्लियरली समझना है। आप लाइफ में चाहते क्या हैं वो आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, और जो चीज़ें आप मैनिफेस्ट करेंगे वो रियलिटी में ज़रूर चेंज होंगी। वेडनेसडे के दिन पर आप मेडिटेशन ज़रूर कीजिए। रात को आठ बजे के बाद आप राहु के मूल मंत्र का जाप भी वेडनेसडे के दिन पर कर सकते हैं। और चिड़िया को आप बाजरा या फिर सात अनाज का मिक्सचर अपनी छत पर ज़रूर डालिएगा वेडनेसडे को। यहाँ पर डिवाइन ऑर्डर का कार्ड है। देखिए, आपको इस मंथ में वो करना है जो आपको सही लगता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन आपके लिए अनफोल्ड हो रहा है। अपने थर्ड आई चक्रा, अपने क्राउन चक्रा पर मेडिटेट जरूर कीजिए।
अपनी सेंसिटिविटी को समझिए, कोई कौन सी चीज़ें आपको इफेक्ट करती हैं, क्यों करती हैं, उसे समझने की कोशिश कीजिए, खुद को रिचार्ज कीजिए, खुद को हील कीजिए। आपकी जो लाइट है वो दूसरों को सपोर्ट कर सकती है और अपने हार्ट चक्रा को हील करने के लिए हार्ट चक्रा पर मेडिटेट जरूर कीजिए। ओके, सो आई होप आपको आपका मोड ऑफ एक्शन बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या मैसेजेस हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। डिवाइन आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। कैप्रिकॉन पीपल, तो पहला कार्ड है यहाँ पर इन द फ्लो का कार्ड है। The next card over here is rainbow blessings का कार्ड है। Okay, the next card is यहाँ पर ब्रेकिंग ट्रायल का कार्ड है। The next card over here is discovering truth का कार्ड है। The next card over here is fogged in का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर प्रोटेक्टेड बाय एंजल्स का कार्ड है। देखिए, डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि जब महीने की शुरुआत होगी तो आपको ऐसा फील होगा कि आपकी लाइफ में ना एक धुंध छाई हुई है, आपको कुछ भी क्लियरली नजर नहीं आ रहा है। आप थोड़ा सा स्लो चलिएगा, अपना वक्त लीजिएगा, ये धुंध छट जाएगी, आपको आपके रास्ते बिल्कुल क्लियर नजर आने शुरू हो जाएंगे। जिस रास्ते पर आप चल रहे हैं उस रास्ते पर आपको बहुत कम लोग मिलेंगे क्योंकि आप सच्चाई के रास्ते पर चल रहे हैं। आपको बीटन पाथ अपनी लाइफ में चूज करने की जरूरत नहीं है। जो दिशा ईश्वर आपको दिखा रहे हैं उस दिशा की ओर बढ़ते जाइएगा। आप किसी सिचुएशन में अगर ट्रैप्ड हैं तो उसमें आपको इस मंथ में ब्रेक थ्रू जरूर मिलेगा। आपकी लाइफ के अंदर सब कुछ स्मूथ चल रहा है, आपको किसी चीज के लिए भी घबराने की जरूरत नहीं है, बस निरंतर आपको आगे बढ़ना है। एंजल्स इस महीने में आपको हर पॉइंट पर प्रोटेक्ट कर रहे हैं। आपको जहां पर भी लगता है कि आप ट्रैप हो गए हैं वहां पर एंजल्स से मदद मांगिएगा, आपको मदद जरूर मिलेगी। और ये ब्लेसिंग्स हैं डिवाइन की तरफ से आपके लिए कि आज लाइफ में शायद अंधकार आपको महसूस हो रहा है, पर बहुत जल्द रेनबो के सातों रंग की एनर्जीज को एंजॉय करने का मौका आपको मिलने वाला है। सो, ये है डिवाइन की ब्लेसिंग्स, डिवाइन के मैसेजेस आपके लिए। So I hope Capricorn people आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर या लाइफ के डिफरेंट स्फीयर्स को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
So thanks for watching, see you soon.